क्या आपको पता है कि अगर आपका Page Load Time एक सेकंड से भी बढ़ता है तो आपके पेज व्यूज 30% से भी ज़्यादा कम हो जाएंगे? या फिर मैं कहूँ कि अगर आपके वेब पेज ने एक सेकंड भी ज़्यादा लिया लोड होने में तो आपके जो व्यूअर्स हैं वो 30% से भी ज़्यादा वहीं से ही चले जाएंगे, अबैंडन कर देंगे आपकी वेबसाइट को। देखिए बेटर है बट ये चीज़ ट्रू है। तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी वेबसाइट की स्पीड पर ध्यान दें और उसकी स्पीड को इंक्रीज़ करें, यानी Page Load Time कम करें। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे वेज जो कि डेफिनेटली आपकी वेबसाइट की स्पीड को बढ़ाने में काम आएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना और उसके अकॉर्डिंग जो जो वेज आप यूज़ कर सकते हो अपनी वेबसाइट में वो आप यूज़ करना। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. तो जैसा मैंने आपको बताया कि पेज स्पीड बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपके पेज व्यूज लाने में, उसी के साथ कन्वर्जन होने में। बहुत सारे ऐसे सर्वेज हुए हैं जिसमें अगर पेज स्पीड ठीक नहीं है तो बहुत सारे जो ई कॉमर्स वेबसाइट पर जो विजिट करने वाले लोग हैं वो उसको अबेंडन कर देते हैं और उस वेबसाइट पर दोबारा जाना वो लोग प्रेफर नहीं करते हैं। तो आपकी सेल्स तो डाउन होगी ही, साथ ही आपके पेज व्यूज भी कम होंगे, हेंस आपकी रैंकिंग भी कम होगी। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम अपनी वेबसाइट की स्पीड को बढ़ाएं, यानी Page Load Time को कम करें। तो उसके लिए कुछ वेज जो मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करना चाहूंगी, अगर आप IT field से नहीं हैं या फिर मैं कहूँ कि आपको web development, coding, programming languages की ज़्यादा नॉलेज नहीं है, तो इससे पहले एक वीडियो आई थी जहां पर मैंने आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन दी थी वेबसाइट के बारे में। तो अगर वो वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको playlist मिल जाएगी जिसमें कंप्लीट SEO कोर्स चल रहा है। वहां पर आपको रिसेंटली, मतलब इस वीडियो से पहले ही वो वीडियो आई थी जहां पर मैंने आपको कंप्लीट जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वेबसाइट के बारे में जो आपको जानना जरूरी है वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कई सारे ऐसे वेज बताने वाली हूँ जहां पर कुछ ऐसे वर्ड्स आप सुनेंगे जो आपको पहले नहीं पता हों, तो वो वीडियो भी देख लीजिएगा। और इस वीडियो को चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। सो, बहुत सारे वेज मैं बताने वाली हूँ। अब सवाल आता है कि सारे वेज आपको यूज करने हैं, तो देखिए इसमें से अगर आपकी वेबसाइट की परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा खराब है आपकी, या फिर मैं कहूँ आपके क्लाइंट की वेबसाइट है, तो बहुत ज़्यादा अगर उसकी कंडीशन खराब है, यानी आप टेस्ट करेंगे वेबसाइट का स्पीड टेस्ट करेंगे, तो उसके लिए हम गूगल पेज इनसाइट्स यूज़ कर सकते हैं या फिर हम जीटी मैट्रिक्स यूज़ कर सकते हैं। उसका भी कंप्लीट ट्यूटोरियल आ चुका है इसी चैनल पर, ठीक है। सो आप चेक कर सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा आपकी ग्रेडिंग खराब है, बहुत ज़्यादा आपका परफॉर्मेंस स्कोर खराब है, तो आप सारे वेज यूज़ कीजिए। लेकिन अगर ठीक है, मतलब एक मीडियम रेंज पर आप हैं, तो आप इनमें से कुछ वेज यूज कर सकते हैं जो कि आपके कंट्रोल में होंगे एंड कुछ तो डेफिनेटली आपके लिए काम करेंगे। तो चलिए फिर वेज जानते हैं कि क्या-क्या ऐसे तरीके हैं जिससे हम अपनी वेबसाइट की स्पीड को बढ़ा सकते हैं।
सबसे पहला और सबसे कॉमन तरीका जो कि आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए, that is to minify your JS and CSS files. आपकी जो जेएस और सीएसएस फाइल्स होती हैं उनके बीच का जो एक्स्ट्रा स्पेस है उसको आप मिनिफाई कर सकते हैं, उसको आपको मिनिफाई करना ही चाहिए, क्योंकि देखिए एचटीएमएल तो वैसे भी बहुत ही कम स्पेस कवर करता है, लेकिन जेएस फाइल्स जो होती हैं, सीएसएस फाइल्स जो होती हैं, ये काफी ज्यादा स्पेस कवर करती हैं। अगर मैं पूरे स्ट्रक्चर की बात करूं, वेबसाइट के पूरे साइज की बात करूं, तो इसीलिए आप ये चीज सबसे पहले रिकमेंड करेंगे अपने डेवलपर को कि आपकी जो जेएस फाइल्स हैं, आपकी जो सीएसएस फाइल्स हैं, उनको मिनिफाई करें। किसी भी वेबसाइट की जेएस फाइल, सीएसएस फाइल कैसे चेक करनी है ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। आपको जाना है सोर्स कोड पर, सोर्स कोड पर आपको डॉट जेएस आपको टाइप करना है और वो करने के बाद में कई सारी वहां पे फाइल्स आएंगी, उनको ओपन करके आप देख सकते हैं कि वो मिनिफाइड हैं या नहीं है। जैसे मैं आपको कुछ एग्जांपल देती हूँ, जैसे ये कुछ सीएसएस फाइल्स हैं, इनको आप एक एक को ओपन करके देख सकते हो। अब देखिए ये वाली जो मेरी सीएसएस फाइल है ये मिनिफाइड नहीं है, यानी इनके बीच की जो स्पेस दिख रहा है ये बहुत ज्यादा है, तो इसको बेसिकली अब मुझे कम करवाना पड़ेगा, यानी इसको मिनिफाई कराना पड़ेगा। बाकी ऐसे आप एक एक सीएस फाइल को चेक कर सकते हो। अब देखो ये मिनिफाइड है, इनके बीच का स्पेस नहीं है, तो ये कम स्पेस कवर करेंगे, ठीक है, जिससे डेफिनेटली मेरी वेबसाइट की पेज स्पीड बढ़ेगी। तो ये चीज आपको सबसे पहले करनी है कि जेएस फाइल्स को, सीएसएस को और इवन आप एचटीएमएल को भी मिनिफाई करा सकते हो, जो कि आपकी पेज की स्पीड को डेफिनेटली बढ़ाएंगे। ठीक है जी, ये हो गया पहला तरीका, बहुत ही आसान तरीका। इससे आपकी वेबसाइट पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, एक परसेंट भी कोई फर्क नहीं आएगा। बिना किसी चेंजेस के आप अपनी वेबसाइट को डेफिनेटली थोड़ा बूस्ट दे सकते हो। दूसरा तरीका जो मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि जो आपकी जेएसएस और सीएसएस फाइल्स की जो लोडिंग है वो असिंक्रोनस स्टाइल में होनी चाहिए, यानी सिंक्रोनस नहीं होनी चाहिए। सिंक्रोनस और असिंक्रोनस क्या होता है ये समझ लेते हैं। सिंक्रोनस में बेसिकली आपकी एक फाइल लोड होगी, उसके बाद में आपकी नेक्स्ट फाइल लोड होगी, और जब तक आपकी फर्स्ट फाइल लोड नहीं होती तब तक नेक्स्ट वाली लोड नहीं होगी। तो बेसिकली कहीं ना कहीं ये एक रेंडर ब्लॉकिंग का काम करेगा। तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए आप असिंक्रोनस स्टाइल रखिए। आपकी जेएस और सीएसएस फाइल किस तरह से लोड होगी, ये आपको असिंक्रोनस रखना है, जिससे कि वो जो सारी फाइल्स हैं वो एक साथ ही लोड होना शुरू हो जाए, कोई भी ब्लॉकिंग ना हो और जो भी फाइल पहले लोड हो जाए वो वहां पर अपेयर हो जाए, जिससे डेफिनेटली हमारी जो पेज स्पीड है वो सुधरेगी, Page Load Time कम हो जाएगा। तो असिंक्रोनस वहां पर रखिए। और ऐसा इसलिए होगा क्योंकि ब्राउजर जब आपके पेज को लोड करता है तो वो टॉप टू बॉटम जाता है, तो टॉप से जब वो बॉटम की तरफ जाएगा और बीच में वो देखता है कि कोई जो फाइल है, चाहे वो जेएस फाइल हो या फिर वो सीएसएस फाइल हो, अगर वो लोड होना नहीं शुरू हुई है तो वो वहीं पर ही रुक जाएगा और जिससे आपका जो ब्राउजर है वो कहीं ना कहीं ब्लॉक होगा। तो उसको हमें ध्यान रखना है कि असिंक्रोनस ही हमें उसका स्टाइल चूज करना है कि वो कैसे लोड होंगे। तो ये चीज अप्लाई कीजिएगा अपनी वेबसाइट में और आपकी वेबसाइट डेफिनेटली फास्ट हो जाएगी।
तीसरा तरीका जो कि आपको डेफिनेटली अप्लाई करना चाहिए अगर आप अपनी वेबसाइट के Page Load Time को कम करना चाहते हैं, वो है कि जो बड़ी फाइल्स हैं, लाइक जो लार्जर फाइल्स हैं, उनको डेफर करना। डेफर करने का मतलब होता है उनको रोकना, थोड़ी देर वेट पर डालना, ठीक है। जैसे जो जेएस फाइल्स होती हैं जो कि काफी हैवी होती हैं, काफी बड़े साइज की होती हैं, बड़ी इमेजेस होती हैं, या फिर कोई ऐसा मीडिया है उसको आप डेफर कर सकते हो कि पहले सारे एलिमेंट ओपन हो जाने दो, पेज का जो नॉर्मल आउटलुक है वो खुल जाने दो और उसके बाद में ये फाइल्स जो हैं उनको लोड होने के लिए आप गाइड कर सकते हो। इसके लिए अगर मैं जेएस की बात करूं तो सिंपली डेफर डॉट जेएस लगता है जो कि आप वेबसाइट के अपने बॉडी सेक्शन में लगाते हैं, राइट। अदरवाइज अगर आपकी कोडिंग में वेबसाइट है तो आप अपने डेवलपर को ये चीज़ गाइड कर सकते हो कि मुझे जो जेएस है उसका साइज ज़्यादा है, काफ़ी बड़ी जेएस फाइल है, तो आप उसको डेफर कर सकते हो। कुछ पर्टिकुलर इमेज को आप डेफर कर सकते हो और वहां पर लेजी लोड आप लगा सकते हो। तो deferring the larger elements can definitely speed up your website और ये चीज़ आपको डेफिनेटली करनी चाहिए। क्योंकि देखिए ना, अगर पेज ओपन होगा, अब डायरेक्टली अगर मैं एक ऑडियंस की तरह सोचूं तो डायरेक्टली तो मैं उस पर काम करने लगूंगी नहीं, मैं पहले उसको वेबसाइट को लोड होने दूंगी, फिर उसके बाद में मैं उस पर काम करना शुरू करूंगी। तो जेएस जो फाइल्स होती हैं आप उनको थोड़ा सा बाद के लिए रख सकते हो कि इससे पहले हमारा H T M L C S S load हो जाए और जेएस फाइल को हम थोड़ा सा डेफर कर सकते हैं। वैसी जो बड़ी इमेजेस हैं उनको भी हम डेफर कर सकते हैं। तो डेफरिंग द लार्जर इमेजेस बहुत ही अच्छा चीज़ है जो कि आपको डेफिनेटली अप्लाई करना चाहिए अपनी वेबसाइट्स में। नेक्स्ट चीज जिसको हम बहुत ज्यादा इग्नोर करते हैं, जैसे जब मैंने आपको सर्वर होस्टिंग के टाइप्स के बारे में बताया था तब मैंने आपको डेफिनेटली बोला था कि क्या आपको एक शेयर्ड होस्टिंग लेनी चाहिए या आपको एक वीपीएस लेना चाहिए या फिर एक डेडिकेटेड होस्टिंग लेनी चाहिए। तो ये डिपेंड करता है कि कितनी रिक्वेस्ट आपकी वेबसाइट के लिए भेजी जाती है, या फिर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ कि कितना ट्रैफिक आपकी वेबसाइट पर आता है। फॉर एग्जाम्पल आपकी वेबसाइट पर मंथली लाखों का ट्रैफिक आ रहा है और आपने एक शेयर्ड होस्टिंग ले रखी है, तो डेफिनेटली ये चीज आपकी वेबसाइट को लोड होने से रोकेगा, क्योंकि ये डेफिनेटली आपका सर्वर रिस्पॉन्स टाइम बढ़ाएगा। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग ही आप होस्टिंग अपनी लें, चाहे वो शेयर्ड हो, चाहे वो वीपीएस हो, या फिर वो डेडिकेटेड हो, या फिर वो क्लाउड हो। तो जो जब भी आप अपनी होस्टिंग चूज करें ये ज़रूर ध्यान में रखें कि आपकी रिक्वायरमेंट कितनी है, कितनी रिक्वेस्ट आपकी वेबसाइट के लिए आएंगी और उस अकॉर्डिंग कहीं उसका असर डायरेक्ट पेज लोड पर तो पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट चीज जो कि बहुत ही ज्यादा कॉमन है और वो है इमेज कंप्रेशन, जो आपकी लार्ज साइज ऑफ इमेजेस हैं। और मैं इमेज क्यों कहूँ, मैं कहती हूँ मीडिया, ठीक है। अगर कोई ऐसा मीडिया आपने अटैच किया हुआ है जिसका आपको लगता है कि इसका साइज काफी ज्यादा है तो उसको आप कंप्रेस कीजिए। वैसे नॉर्मली गूगल कहता है कि आपकी वेबसाइट पर जो इमेजेस होनी चाहिए मैक्सिमम जो उनका साइज होना चाहिए अगर आप अच्छी स्पीड चाहते हैं तो दैट कुड बी हंड्रेड के बी। तो हंड्रेड के बी से ज्यादा आपकी इमेजेस ना हो, अगर हैं तो आप उनको कंप्रेस कीजिए। तो इस चीज की ऑलरेडी वीडियो आ चुकी है कि कैसे आप अपनी इमेजेस को कंप्रेस कर सकते हैं, वर्डप्रेस पर कैसे प्लगइन लगा के एक साथ सारी इमेजेस को कर सकते हैं, तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको SEO का कंप्लीट कोर्स की playlist मिल जाएगी, जहां से आप इमेज कंप्रेशन वाली वीडियो उठा सकते हैं और उसको देख सकते हैं, राइट। तो इमेज को कंप्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसी के साथ ही इमेज कंप्रेशन के साथ साथ में ज़रूरी है कि हम इमेजेस को नेक्स्ट जेन फॉर्मेट्स में भी कन्वर्ट करें, क्योंकि देखिए अभी तक हमने पीएनजी के बारे में सुना है, जेपीजी के बारे में सुना है, लेकिन कुछ इस तरह के फॉर्मेट्स हैं जिसमें अगर मान लीजिए जैसे मैं वेब पी की बात करती हूँ तो वेब पी की 10 केबी की एक फोटो और जेपीईजी की 100 केबी की एक फोटो की क्वालिटी बराबर होती है। तो अप्रोक्सीमेटली 90% से भी ज्यादा आपका स्पेस जो है वो वेब पी फॉर्मेट में कन्वर्ट करने से आपकी इमेजेस का कम हो सकता है। तो क्यों ना हम नेक्स्ट जनरेशन फॉर्मेट की तरफ ही मूव करें। तो इसीलिए आप अपनी इमेजेस को ट्राई करें कि जितना हो सके वो नेक्स्ट जेन फॉर्मेट जैसे वेब पी हो गया उसमें कन्वर्ट करें। नेक्स्ट चीज जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपने ज़रूर एक्सपीरियंस की होगी कि कई बार ऐसा आपने देखा होगा कि एक बार आपने किसी वेबसाइट को लोड किया तो उसमें कुछ टाइम लगा, लेकिन जैसे ही आपने उसको नेक्स्ट टाइम लोड किया तो टाइम कम लगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके ब्राउजर का जो कैशे फाइल्स होती हैं उसमें वो स्टोरेज फीड हो जाती है। तो आप अगर एक वेबसाइट ओनर हैं तो ध्यान रखें कि आपको ब्राउजर कैशिंग भी डेफिनेटली ऑन रखनी है। ब्राउजर कैशिंग एक तरह का यूं समझ लीजिए आप टेम्पररी स्टोरेज है जिसमें एक बार जब हमारा यूजर लोड करता है किसी वेबसाइट को तो वो टेम्पररीली उसका डेटा कुछ सेव हो जाता है। तो नेक्स्ट टाइम जब आपका यूजर उस वेबसाइट को दोबारा लोड करता है तो उसको टाइम कम लगेगा और डेफिनेटली वेबसाइट की स्पीड हमारी बढ़ जाएगी, यानी Page Load Time कम हो जाएगा। तो आपको ज़रूरी है आप अपने डेवलपर को भी ये चीज़ गाइड कर सकते हैं कि आप ब्राउज़र कैशिंग को ऑन रखें। उसके अलावा एक चीज़ जो कि मैंने लास्ट वीडियो में बात की थी वो है सीडीएन। सीडीएन का मतलब होता है कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क। अब यूजुअली क्या होता है, मैंने लास्ट वीडियो में भी एग्जांपल लिया था कि यहाँ पर अगर मेरी वेबसाइट है इस सर्वर से कनेक्टेड, India के लोकल सर्वर से कनेक्टेड है, तो लेकिन अगर मेरी वेबसाइट की रिक्वेस्ट आती है यूएस से, राइट, अमेरिका में कोई पर्सन बैठ के यहाँ की वेबसाइट की रिक्वेस्ट कर रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ के सर्वर से जितना ज्यादा वो फिजिकली दूर है यूजर, तो ऑब्वियसली बात है कि जो इन्फॉर्मेशन है वो काफी दूर तक ट्रैवल करेगी, डेफिनेटली इस चीज में टाइम ज्यादा लगेगा। तो कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क जो है बेसिकली यूं समझ लीजिए आप एक ग्लोबल सर्वर है जो कि हर एक कंट्री में सर्व करता है। तो इसीलिए अब वहां पर क्या हुआ कि अब यहाँ पर जो रूट्स हैं वो बहुत सारे क्रिएट हो गए हैं और अगर यूएस में ही बैठ के मेरा यूजर सर्वर से रिक्वेस्ट करता है मेरी वेबसाइट की, तो उसे वहीं के ही लोकल सर्वर से इंफॉर्मेशन मिल जाएगी because I have enabled CDN। तो अगर आपकी ऐसी एक वेबसाइट है जहां पर ऑल ओवर वर्ल्ड से ट्रैफिक आता है, रिक्वेस्ट आती हैं, तो डेफिनेटली आपको सीडीएन लेना चाहिए। और अगर आप अपनी वेबसाइट में सीडीएन यूज करते हैं तो not just other countries but आपकी जो खुद की कंट्री में भी आपकी वेबसाइट की स्पीड बहुत ही इंप्रूव होगी। नेक्स्ट चीज जो कि आपको डेफिनेटली ट्राई करनी चाहिए that is to optimize your CSS।
नॉर्मली पहले क्या होता था कि जो HTML है उसी के साथ में आपकी CSS की फाइल लग जाती थी, not just the file but सीधा जो डेटा होता था वो आपके HTML में ही साथ में लग जाता था, जिस वजह से पूरे HTML को लोड होने में काफी टाइम लगता था क्योंकि CSS भी उसके साथ में ही मर्ज्ड है। लेकिन अब आपको जो आपकी CSS की डिलीवरी है वो एक्सटर्नली देनी है, यानी बहुत ही शॉर्ट में समझाऊं तो ये आपका HTML है, आपने जो CSS है वो कहीं और बनाया और उस फाइल को सिर्फ अटैच कर दिया अपने HTML के साथ में। तो अब क्या होगा कि HTML पूरा रीड होगा और वो जो CSS file है वो हमारी एक्सटर्नली पड़ी है, तो उससे ज्यादा लोड वहां पर नहीं आएगा और डेफिनेटली जो Page Load Time है वो कम हो जाएगा, वेबसाइट की स्पीड बढ़ जाएगी। तो अपने CSS की डिलीवरी को भी ऑप्टिमाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके लिए डायरेक्टली आप अपने डेवलपर से कांटेक्ट कर सकते हैं और उन्होंने बोल सकते हैं कि तो अगर CSS डायरेक्टली आपके HTML में अटैच्ड है तो डेफिनेटली आपके कोड का साइज इंक्रीज हो जाएगा और उसे लोड होने में टाइम लगेगा, राइट। सो सिंपल सी ये चीज़ याद रखनी है कि जो आपका CSS हो वो एक एक्सटर्नल फाइल में हो, ना कि इनलाइन ही HTML में हो। ओके, सो ये चीज़ आप चेक भी कर सकते हैं। जैसे WsCube Tech का भी हमने एग्जाम्पल लिया था तो वहां पे अलग-अलग फाइल्स बने हुए थे, एक तरह के अलग-अलग पैकेट्स बने हुए थे जिसमें CSS था, जिसमें JS था और वो HTML में सिर्फ लिंक्ड थे। ओके, तो जिससे हमारा कोड जो था वो छोटा हो जाएगा और लोड टाइम कम हो जाएगा। इसी के साथ ही आप अपने इमेजेस, अपने मीडिया के साथ में लेजी लोड लगा सकते हैं, यानी जब तक आपकी इमेजेस, क्योंकि इमेजेस को हमें डेफर करना है, मैंने आपको बता दिया, लेकिन डेफर जब तक वो हो, मतलब जब तक वो लोड हो रहा है तब तक वहां पर एक लेजी लोड दिख जाए, जिससे कि मेरी जो ऑडियंस है उसे लगे कि हाँ यहाँ पर एक इमेज है जो कि लोड हो रही है। तो लेजी लोड ऑलरेडी हमने इमेज ऑप्टिमाइजेशन में देख लिया था कि किस तरह से आप इसे लगा सकते हैं। और उसी के साथ साथ में टाइम टू टाइम अपनी वेबसाइट का स्पीड टेस्ट करते रहो। मैंने आपको दोनों टूल्स बता दिए हैं, वीडियोस नहीं देखी तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप वीडियो देख सकते हैं जहां पर हमने देखा है कि किस तरह से आप अपनी वेबसाइट की स्पीड को टेस्ट कर सकते हो। तो टाइम टू टाइम आप चेक करते रहिए और अपनी परफॉर्मेंस को ट्रैक करते रहिए और उसी अकॉर्डिंग ये जो वेज मैंने आपको कुछ बताए ये आप अप्लाई करते रहिए। देखिए ये मैंने आपको कुछ ऐसे वेज बताए हैं जो आप अपने एंड पर कर सकते हैं, लेकिन अभी बहुत सारे ऐसे वेज हैं जो कि आपकी वेबसाइट की स्पीड को बढ़ाते हैं और जिनको ऑप्टिमाइज करके आप उन्हें कम कर सकते हैं। कई सारी जो एडवाइस हैं वो आपको आपके डेवलपर ही देंगे, आप उनके साथ डिस्कस कर सकते हैं कि हमारी वेबसाइट की स्पीड बहुत ज़्यादा है, कैसे हम इसको रिड्यूस कर सकते हैं। और जैसा मैंने बताया कि आज के टाइम में अगर आपको SEO करना है तो बेस्ट थिंग इज कि अपनी ऑडियंस के बारे में सोचो, राइट। ऑडियंस के बारे में हम सोचेंगे, उनका एक्सपीरियंस अच्छा करेंगे तो डेफिनेटली हमारी वेबसाइट पर ट्रैफिक बढ़ेगा, ट्रैफिक बढ़ेगा तो रैंकिंग बढ़ेगी। तो ऑडियंस पर ध्यान देना है। और मैंने आपको पहले ही बता दिया कि स्पीड अच्छी नहीं होगी तो बहुत ज़्यादा आपकी अबैंडन होगी आपके पेज को और रिटेंशन आपका कम होगा। सो कोई भी ऐसा नहीं चाहता, तो इसीलिए बस अच्छा काम करते रहो, हार्डवर्क करते रहो एंड SEO भी ज़रूर सीखना है पूरा। And don't forget to subscribe WsCube Tech, जिससे आपसे एक भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much.